Astro Raghav channel में आप सभी का स्वागत है। संकटा माँ की पूजा कैसे किया जाता है, आज हम अपने चैनल के माध्यम से यही बात आपको बताएंगे। संकटा माता की पूजन विधि क्या है, संकटा माता कौन है, संकटा माता के व्रत में क्या खाना चाहिए, संकटा माता की पूजा कब किया जाता है, ये सारी जानकारी हम आपको देंगे और आप इसे पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा, आपको सारी बातें पता लग जाएंगी। प्रातःकाल उठ करके नित्य कर्म करके और उसे निवृत्त होकर भली प्रकार से अच्छे से आप स्नान कर लीजिए, स्वच्छ वस्त्र धारण करें और पूजा स्थल जहाँ पर हमने पूजा करना है उस जगह को पूरी तरह से साफ करें और वहाँ पर गंगा जल छिड़ें और गंगा जल छिड़क करके उसको पवित्र कर लें। एक छोटी सी चौकी लाना है और ला करके उस पर लाल कपड़ा बिछाना है और माता संकटा की मूर्ति वहाँ पर स्थापित कर देनी है। और हम आपको बता दें कि संकटा माता कौन है। संकटा माता जो हैं ये कश्मीरियों की कुल देवी हैं, तो इसी के रूप में वो विख्यात हैं और इन्हें राग्या देवी, खीर भवानी नाम से भी बुलाया जाता है। खीर भवानी के नाम से बुलाते हैं। इनके तीन रूप हैं और ये जो है रूप अपना बदल लेती हैं। संकटा भोग लगाते समय ये कन्या रूप में रहती हैं। अगर आप संकटा माता का व्रत रखते हैं तो क्या करना है, आप व्रत शुरू करें। नियमित इसमें जब व्रत रखेंगे, सुहागिनियों को भोजन कराने के लिए निमंत्रण दिया जाता है और उसी को जो है बुला करके लड्डू खाने के लिए दिया जाता है। संकटा माता का व्रत कैसे खोला जाता है? संकटा माता को लाल चुनरी चढ़ाया जाता है। आखिर में माता की आरती किया जाता है, प्रसाद भेंट किया जाता है। शाम के समय एक बार फिर से दोबारा आरती किया जाता है। उसके बाद में व्रत का पारण होता है और उसके बाद ही भोजन ग्रहण करते हैं। इस दिन अपने जो उधर गरीब हैं, ज़रूरतमंद लोग हैं, उनको भी जो है भोजन करवा देना चाहिए। तो इस प्रकार से संकटा माता के बारे में हमने बताया। अगर आपको किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो हमारे Astro Raghav चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।